chinese हम सबका फेवरेट होता है और CHOWMEIN खाना तो हम सभी को पसंद होता है। बच्चे, बूढ़े, जवान सभी इसे पसंद करते हैं। और अगर ये हरी वेजिटेबल्स से भरपूर हो और घर पे बना हो तो और भी सोने पे सुहागा हो जाता है। लेकिन कई बार होता है कि घर पे हम बनाते हैं तो वो चिपचिपी हो जाती हैं। लेकिन आप यहाँ अगर मेरी दी हुई मेथड से बनाएँगे तो आपकी CHOWMEIN चिपचिपी नहीं होगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं CHOWMEIN. नमस्कार, मैं हूँ जयश्री और आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल सिंप्लीफाई विद जयश्री में। तो CHOWMEIN बनाने की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हमें नूडल्स को उबालना पड़ेगा। तो यहाँ पानी मैंने रख दिया है बॉईल होने के लिए और अब मैं इसमें ऐड करूँगी नमक। नमक थोड़ा ज़्यादा ही हमको ऐड करना है। तो यहाँ मैं करीबन एक से डेढ़ चम्मच नमक ऐड करूँगी और नूडल्स को मैंने क्रश कर लिया था तो ये बारीक टूट चुके हैं और इसके बाद हमें नूडल्स को उबालना है। नूडल्स उबल जाने के बाद अब हमें इसे 80 परसेंट ही पकाना है और उसके बाद इन्हें धो लेना है ठंडे पानी से। तड़के की तैयारी कर लेंगे। इसके लिए मैंने लिया है green chillies, onion, ginger, garlic, capsicum और कैबेज। तो कढ़ाई में तेल गरम हो चुका है और अब हम इसमें ऐड करेंगे सबसे पहले गार्लिक ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पर और ये जो पूरी मेथड होगी वो होगी हाई फ्लेम पे। देन हम ऐड करेंगे जिंजर, जिसको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया था, उसके बाद हल्का सा क्रश भी कर दिया था। और उसके बाद मैं डालूँगी ग्रीन चिलीज़। और ध्यान रखिएगा जब चिलीज़ डालें ज़्यादा तीखी ना हो। और इसके बाद मैं डालूँगी अनियन को, इन्हें हल्का सा सौते करूँगी और ज़्यादा पकाएँगे नहीं हम इन्हें सारे वेजीज़ को। और इसको हम अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। देन हम ऐड करेंगे हमारे वेजी। पहले कैप्सिकम ऐड करेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा थिक होता है और इसे हम हल्का सा सौते करेंगे। एंड देन हम ऐड करेंगे कैबेज। सभी वेजीज़ को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम ऐड करेंगे इसमें सॉस। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ dark soya sauce, tomato sauce, chilli sauce and then vinegar. तो एक एक करके स्वाद अनुसार आप जितना कम ज़्यादा चाहते हैं उनको ऐड करते जाएं। तो सॉस में सबसे पहले हम ऐड करेंगे विनेगर, जिससे कि सारी वेजीज जो हैं जूसी रहेंगी, एकदम ड्राई नहीं होंगी। उसके बाद आप किसी, किसी भी सीक्वेंस में बाकी की सॉस डाल ऐड कर सकते हैं।
हम ऐड करेंगे बॉईल किए हुए नूडल्स और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और सर्व कर लेंगे। तो ये थी मेरी आज की रेसिपी। I hope आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो मेरे चैनल को कीजिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। मैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलती हूँ। Till then bye bye.